फ्रेंड्स इस वीडियो में हम जानेंगे कि बच्चे के लिए एपल प्यूरी आपको किस तरह से तयार करनी है आप एपल प्यूरी बच्चे को 5 मन्त से देना स्टार्ट कर सकते हैं और 9 से 10 मन्त तक आप बच्चे को इस तरह से एपल प्यूरी बना के खिला सकते हैं तो चलि के seats मैंने यहाँ पे निकाल दिया है अच्छे से साफ कर लिया है उसके बाद हम पीछे का छिलका भी निकाल देंगे अगर आप चाहे तो छिलका ना भी निकालें तो भी चलेगा अगर आप extra fiber बच्चे को देना चाहते हैं इसमें एक बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर छिलका साथ में कर रहे हैं तो बच्चे को extra fiber तो मिलेगा लेकिन आपको थोड़ा सा ज्यादा cook करना पड़ेगा बस इतनी सी प्रॉब्लम है और उसके बाद हम छोटे छोटे टुकडे कर लेंगे हलके से पतले से करेंगे ताकि अच्छे से हम इसको steam कर पाएं तो यहाँ प आप बहले भी सारी चीजे कर सकते हैं उसके बाद मैंने एक चलनी ली उसके ऊपर रखती है आप इस प्रोसेस को किसी और तरीके से भी डाल सकते हैं कोई दिक्कत नहीं उसके बाद सारे एपल मैंने इस तरह से डाल दिये और डालने के बाद आप चाहें तो इस पे कुछ प बताया है अपल प्यूरी आप किस तरह से बना सकते हैं उसके चार-पांच वीडियो पर पड़े हुए हैं वह भी आप देख सकते हैं तो पांच मिनट मैंने इसको कुक किया लो से मीडियम फ्लेम पर उसके बाद प्लेट को मैंने हटा दिया तो इस टीम हमें करना है कुक नही होती है ना बच्चे को हार्ड पॉटी की प्रॉब्लम होती है आप देखिए काफी सॉफ्ट हो चुका है मैंने दबाके आपको दिखाया है अगर आपका बच्चा थोड़ा सा बड़ा है तो आप इस तरह से फॉक से स्पून से दबाके भी बच्चे को खिला सकते हैं लेकि कच्चा पाने हम बच्चे को नहीं देते हैं कच्चे पाने से बच्चे को इनफैक्शन हो जाता है पीट में तो हम बॉइल पानिंग तो मैंने वही पाने लिया है जो मैंने बॉइल कर रखा था अगर आपके पास अलग से है तो आप वो भी डाल सकते हैं उसके बाद मिक्स खाने ही पा रहा है या फिर आपने पहली वार उसको दिया है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी एड़ कर सकते हैं तो जो मैंने जार लिया था इसमें चिपका हुआ था एपल तो मैंने सोचा मैं इसी को और अच्छे से कर लेती हूँ तो इसमें डाला मैंने थोड़ा सा प पतली करने के लिए यहां पे थोड़ा सा पानी बॉयल पानी हमने यहां पे एड़ किया उसको अच्छे हम कर लेंगे मिक्स ताकि कंसिस्टेंसी थोड़ी सी पतली हो जाए और बच्चे दूद की तरह इसको पी सके इससे बच्चे को सॉलिड में अच्छा फाइबर मिलेगा और बच्चे को काफी पॉस्टिक चीज़े मिलेंगी इस प्यूरी को आप सेमन मन्त तक रख सकते हैं लेकिन उसमें आपको पानी मिक्स नहीं करना है तो इस प्यूरी को ले जा सकते हैं एक बात आपको ध्यान रखनी है एयर टाइट कंटेनर में रखना है और जब भी आप बच्ची को दें थोड़ सा गुंगुना सा करने ताकि कोई भी बैक्टिरिया अगर बन गया हो तो वो मर जाए घ्लका सा गुन गुना करके ही आप बच्ची को खिला में इस से बप काफी ठीक रहे गा कोशिश करिये कि फ्रेश बना की ही खिला लेकिन अगर आप सफर में जा रहे हैं होटल में कोई सुविदा नहीं हैं आप पहले से बना के ले जाना चाहते हैं तो आप बच्चे को इस तरह से बना के खिला सकते हैं ये टाइट कंटेरर में आपको ले जाना है और बच्चे को दो चममच आप बच्चे को डेली खिला सक तो इस तरह से आप एपल की प्यूरी बना के बच्चे को खिला सकते हैं बच्चे को इससे काफी अच्छे बेनिफिट्स मिलेंगे वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए